हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे अपना और अपनों का ख्याल रख रहे होंगे आज हम देखने वाले हैं कि आपके पर्सन आपको क्यों इग्नोर कर रहे हैं वो आप से क्यों बात नहीं कर रहे हैं, वो आप से कोई भी बात को share क्यों नहीं कर रहे हैं, वो आपको सही से response क्यों नहीं दे रहे हैं, वो आपको क्यों इग्नोर कर रहे हैं, ठीक है, तो चली देख लेती हैं, पहले card निकाल लेती हैं, उसके बाद में हम फटाफट देखी नहीं नी कि आपके पोर्शन जो है आपको क्यों इग्नोर कर रहे हैं चलिए मिलती है रिडिंग में तो गाईस अगर आपके person जो है चलिए रिडिंग संदी चलिए है तो तो बताना चाहूंगी गाईस कि आपके person जो है वो आपको क्यों饒र करते हैं वह ठीक से सीधे माँ बात क्यों नहीं करते हैं जब भी आप मेरी w해 Ross कोई बात बोलते हूंगे तो वो पोस्ट फोन कर देते हैं कि अभी नहीं बाद में बात करेंगे मुझे यहाँ पर कार्ट बता रहे हैं वहीं मैं बता रही हूँ कि वो जो है आपकी बातों को कभी सुनते नहीं है मुझे ऐसा दिखाई दे रहे कि अभी recent past में ही आपने शायद उनको उनकी असली जगह दिखाई है या उनके parents को आपने कोई कड़ा सबक सिखाया है मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है इसकी वज़े से वो बहुत हर्ट हैं इसी वज़े से बहुत धीर धीर आगे बढ़ रहे हैं और बहुत ही patience रख करके आप चल रहे हैं मेरी viewers कि कभी तो सब कुछ ठीक होगा और मुझे ये भी दिखाई दे रहे हैं कि जब भी आप जो है कोई बात करते हैं तो वो postpone करते हैं तो आप बहुत विद्रोही सभाव के हो जाते हैं और मुझे ऐसा दिखाई दे रहे हैं कि आपके person जो हैं वो सब कुछ समझते तो हैं लेकिन यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहे हैं कि आपकी life में third party मुझूद है और वो third party उनके family members हैं कि उनके family members हैं और इसके just नीचे ही past life यानि कि आप लोगों के कुछ करमाज है जिसके वज़े से आपको ये situation face करनी पड़ती है मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं कि फिर आप बातों बातों में बहुत दा लड़ाई जगड़ा करती हैं fighting करती हैं मुझे ऐसा दिखाई दे रहे हैं क्योंकि आपके person जो है दो परिस्तियों में जूल रहे हैं यहाँ पर two of pentacles वो deciding ने कर पा रहे हैं वो जगल कर रहे हैं मुझे ऐसा दिखाई दे रहे हैं कि उनको दोनों जगए अपनी भूमी का निवाने पड़ती है हो सकता है कि उनकी family members और आपके विश में जो है वो बहुत परिशान हो रहे हैं मुझे ऐसा दिखाई दे रहे हैं कि दो परिस्तियों में जूल रहे हैं यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहे हैं कि आप काफी patience रख रहे हैं कि कभी तो मेरी जिन्दगी में harmony आएगी peace आएगी कभी तो खुशिया आएगी लेकिन यहाँ पर खुशिया आने का नाम ही नहीं ले रही है इसलिए आप मेरी विवर्स काफी परिशान हो जाते हैं और जब उनसे कोई बात रखते हैं तो और आप दोनों ही जो है बहुत लड़ाई जगड़ा करते हैं पर जो है विद्रोही सभाव हो जाता है दोनों का ही मुझे ऐसा दिखाई दे रहे हैं कि आप लोगों के बीच में आपस में लड़ाई जगड़ा होता है और यह लड़ाई जगड़ा क्यों होता है आप देख सकते हैं कि दा माइजर यहाँ पर king of pentacle जिसके पास में बहुत पैसे है financially stability है लेकिन यह बनता जो है बहुत ही कंजूस है यह एक रुपए निकाल कर देना नहीं चाहता है यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहे कि यह उनके फादर हो सकती है या भाईया हो सकती है कोई भी हो सकती है आप मेरी विवर्स के जेट देवर या फिर जो है ससूर फादर इनला, मदर इनला या फिर ननत जो भी है आपकी life में यह problem create कर रहे है और यह बहुत ही कंजूस है इनके पास में finance की कोई कमी नहीं है इनके पास में अच्छा घर है, अच्छा finance है लेकिन यह आपके person को लटका कर रखते हैं मुझे ऐसा दिखाई दे रहे है इसी वज़े से वो परिशान है और वो ठीक से आपको जवाब भी नहीं देते हैं चीजों को post phone करते रहते हैं कि कभी तो हमारी life में खुश आएंगी और यह दिखाई दे रहे हैं कि past life connection है आप लोगों का उनके साथ में आपके करमा जुड़े हुए हैं इसी वज़े से यह लोग आपको परिशान करने हैं और यह कब तक चलेगा जब तक इनकी life में यह रहेंगे तब तक ऐसे ही चलता रहेगा क्योंकि इनके करमा तभी पूरे होंगे जब यह दुनिया से उठ जाएंगे तब आप बुरा मत मानना मेरी विवर्स को मैं इसी लिए कह रहे हूँ क्योंकि आपको हर्ट ना हो बाद में कि यह तो बहुत लंबे टाइम तक चलता रहेगा खुद बखुद आपको तंग करकरके तब तक यह पीचा छोड़ने वाले नहीं हैं क्योंकि यहां पर आप लोगों के करमाज हैं और इसी वज़े से आपके परसन भी बहुत जगल कर रहे हैं आपके परसन भी बहुत दुखी हैं आप मेरी वीवर्स भी बहुत दुखी हैं आप यह सोचते हैं कि आपके परसन जो है वो ठीक से बिहेव क्यों नहीं करते हैं और वो आपको ठीक से रस्पॉंस क्यों नहीं देते हैं चीजों को पोस्टपॉन क्यों करते हैं वो आपको ठीक से टैकल क्यों नहीं करते हैं कहने का मतलब है कि आपके साथ में ठीक से बिहेव क्यों नहीं करते हैं आपको ignore क्यों करते हैं वो ignore करने का कारण, main कारण यही है ignore आपको क्यों करते हैं कि third party, family members हैं इसी वज़े से मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके person आपको ignore करते रहते हैं और क्योंकि वो चाहते हैं कि आपके person आपको ignore करें इसी वज़े से आपके person उनको दिखाने के लिए वो आपको ignore करते हैं और आपको कोई response नहीं देती हैं क्योंकि अगर उन्होंने response देना शुरू कर दिया तो तुरंत खबर उनके पास पहुंच जाएगी और फिर वो आपके person को घास भी डालने वाले नहीं है यहाँ पर सारा finance आपका डूब जाएगा और कुछ नहीं मिलने वाला इसी वज़े से आपके person जो है life बरबाद हो रही है तो यानि कि आपके person आपको ignore करते है उसके पीछे का क्या कारण है वो भी हमने जान लिया और हमने ये भी जान लिया कि वो ignore क्यों करती है इसी वज़े से ignore करती है ताकि उनको एसास कराए जाए कि आप मेरी विवर्स को बिल्कुल भी response नहीं देते है और बिल्कुल भी प्यार नहीं देते है बिल्कुल भी जो है अच्छे से tackle नहीं करते है ताकि इन से जो है finance बना रहे और वो डूबे नहीं ठीक है इसी वज़े से आपके person जो है ये postpone करते रहते हैं बहुत ज़्यदा सोचते हैं कि मैं नई शुरुआत करूँ मैं नई शुरुआत करूँ लेकिन साथ में क्या आता है टावर आता है इसके जस्ट नीचे ये टावर का काड़ है कि आपके person बहुत डरते हैं कि जब भी वो शुरुआत करते हैं जब भी आपके साथ खुश रहना शुरू करते हैं तो आपकी लाइफ में टावर आता है क्योंकि वो आपके साथ में फिर कोई ने कोई नया गेम खेलते हैं और इसकी वज़े से आप लोगों के बिश्वे भी नहीं कर पा रहे हैं और वो जो हैं आपको खुश्या मी नहीं दे पा रहे हैं और बुरे बने होई हैं मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है वो बहार बहुत देखते हैं कि मुझे इनसे भार निकलना चाहिए फाइफ वे पेंटेकल का काड़ है बाँ जादा दुखी हैं वो इस परिस्तिती से बाहर निकलना चाहते हैं लेकिन उनको डर लग रहे है कि अगर मैंने पैर बाहर रखे और वो खुशिया इनको बाहर नजर आ रहे हैं देखे आप देख सकते हैं इन्द धनुस के साथो रंग इनको बाहर नजर आ रहे हैं लेक आपका जीना हराम होता है, क्योंकि वो बंदा नहीं चाहता कि आपकी लाइफ में यह खुशी आएं, इसी वज़े से आपकी लाइफ में टावर आता है बार बार, और उनको खुशी मिलती है, जब आप लोग आपस में लड़ाई-जगड़ा करती हैं, तो उनको बहुत ही सु किछे और कोई कारण नहीं है यह king of pentacles है किसी का जो है जेट देवर हो सकते हैं किसी के रनद हो सकती किसी के father-in-law किसी के mother-in-law हो सकते हैं यहां पर यह problem create कर रहे हैं इसी वज़े से आपके person जो है ignore कर रहे हैं ठीक है क्या future में वो आपकी तरफ action लेंगी उनके साथ आपका future कै क्या future में वो आपकी तरफ action लेंगी यह ऐसा ही चलता रहेगा बहुत regret है उनको भी यह नहीं है कि उनको regret नहीं है देखी उनको भी बहुत regret है बहुत दुखी है वो खुश नहीं है लेकिन मजबूरी यहां पर जलक रही है आपके person की यह देखिए आपके person खुद उनकी चं आपके person लालच वसी भूत होकर कि वहां पर गए थे अब जहिलो अब दुख दर्द को बरदास्त करो ठीके अब क्यों मायूस होते हैं लेकिन आपके person का भी लालच है कहीं न कहीं इसी वज़े से वहां से छोड़ कर निकल नहीं रहे हैं ठीके कोई सामने वाला बंदा कब तक कंट्रोल करेगा अगर खुद पैरों पर खड़े होकर कि अपना घर बसाए इंसान तो कोई सामने वाला बंदा कंट्रोल नहीं कर सकते हैं कोई किसी को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं लेकिन आपके person को भी लालच है इसी वज़े से आपके person जो ह रहा है कि फिर से heartbreak हो जाएगा और फिर से जो है समश्या हो जाएगी क्योंकि आप लोग जो है lover है और यहाँ पर the lover का card है यह बताता है कि attraction attachment बहाँ जादा है और आपके person आपके तरफ आना भी चाहते हो सकते हैं आप लोग on off की situation में रहते हैं वो सकते हैं कि एक की छत के response देते हैं आपको नहीं देते हैं वो इसी वज़े से नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो नहीं चाहते कि आपके साथ में आपके person खुश रहे हैं इसी वज़े से यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहे हैं कि वो जब भी आपके साथ खुश रहना शुरू करते हैं उनका heartbreak हो जाता है क्योंकि वहां से वो उल्टा सिधा भरना शुरू करते हैं या फिर कोई ने कोई जो है प्रोब्लम की रेट करते हैं क्योंकि थर्ड पार्टी बहुत स्ट्रॉंग दिखाई दे रही है इसकी वज़े से आपकी लाइफ में ये प्रोब्लम होती है आपके परसन आपको दिल ही हो सकती हैं यहां पर मैं देख रही हूं कि तरफ लेना भी चाहते हैं लेकिन यहां पर जो है सारा खेल उस किंग और पेंटेकल्स का है ठीक है इसी वज़े से उन्होंने अपने हर्ट को क्लोज कर लिया है अभी जो है किसी के लिए ओपन अप नहीं हो रहे हैं मुझे अस आपके परसन इसी वज़े से आपके तरफ स्टेंड नहीं ले पा रहे हैं क्योंकि किंग और पेंटेकल्स की वज़े से और वो सॉलिड एक्शन भी लिना चाहते हैं आपकी तरफ ठीक है अनेर्जी को बैलेंस भी कर रहे हैं लेकिन यहां पर मुझे दिखाई दे रहे है कि वो किंग और पेंटेकल्स की वज़े से सारा डिले हो रहा है जब यह किंग और पेंटेकल्स आपकी लाइफ से आउट होगा तब ही मुझे लग रहे है कि आपकी लाइफ में खुश आएंगी ठीक है आपके परसन आपको क्या बताना चाहती हैं आपके परसन की तरफ से जाते जाते स्पाई करते होंगे वो आपके पास जितना आती है उतना ही दूर चले जाती है ऐसा उनको लग रहा है ठीक है वो नेक्स्ट लेवल तक अपने रिलेशन्शिप को ले जाना चाहते हैं यू आर माई कर्माई everything and then some उसके बाद ही कुछ और है ठीक है तो यहां पर आप देख लीजिए तो यह थी गाईज आपकी रिडिंग आई होब गाईज ए रिडिंग आपको रज़न्ट वी रज़न्ट तो प्लीज डू लाइक शेर और सब्सक्राइब माई चाहन थैंक्स वर वाचिंग त कर दो